चौथा, बहस का मंच। संसद देश में वाद विवाद का सर्वोच्च मंच है। विचार विमर्श करने की उसकी शक्ति पर कोई अंकुश नहीं है। सदस्यों को किसी भी विषय पर निर्भीकता से बोलने की स्वतंत्रता है। इससे संसद राष्ट्र के समक्ष आने वाले किसी एक या हर मुद्दे का विश्लेषण कर पाती है। संसदीय चर्चा गोपनीय नहीं होती और टीवी और पत्रिकाओं के माध्यम से पूरे देश तक पहुँचती है, जिससे पूरे देश के लोग इन बातों को जान सकते हैं। पांचवा, संविधान संशोधन संबंधी कार्य। संसद के पास संविधान में संशोधन करने की शक्ति है। संसद के दोनों सदनों की संवैधानिक शक्तियाँ एक समान हैं। प्रत्येक संवैधानिक संशोधन का संसद के दोनों सदनों के द्वारा एक विशेष बहुमत से पारित होना ज़रूरी है। छठवां, निर्वाचन संबंधी कार्य। संसद चुनाव संबंधी भी कुछ कार्य करती है। यह भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेती है और उपराष्ट्रपति का चुनाव करती है। सातवां, न्यायिक कार्य। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति तथा उच्च न्यायालयों और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाने के प्रस्तावों पर विचार करने का कार्य संसद के न्यायिक कार्य के अंतर्गत आता है। परियोजना कार्य। संसद के सत्र के दौरान समाचार पत्रों को इकट्ठा करें और उसके कार्य से संबंधित खबरों को छांटें। ये संसद के उपर्युक्त कार्यों में से कौन-कौन से कार्यों से संबंधित है, कक्षा में चर्चा करें। 13.1.2 संघीय कार्यपालिका, राष्ट्रपति एवं मंत्रिपरिषद। सरकार का वह अंग जो विधायिका द्वारा स्वीकृत नीतियों और कानूनों को लागू करता है और प्रशासन का काम करता है, कार्यपालिका कहलाता है। जैसा कि हमने देखा, कार्यपालिका की नीति निर्माण और कानून बनाने में अहम भूमिका है। कार्यपालिका के अंतर्गत हम राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद तथा प्रधानमंत्री का अध्ययन करेंगे। भारत के संविधान में औपचारिक रूप से संघ की कार्यपालिक शक्तियाँ राष्ट्रपति को दी गई हैं। औपचारिक रूप से राष्ट्रपति तीनों सेनाओं, जल, थल एवं वायु सेना का प्रधान, प्रथम नागरिक एवं संवैधानिक अध्यक्ष होता है। सभी महत्वपूर्ण नियुक्तियाँ उसी के द्वारा की जाती हैं। हमने ऊपर देखा कि राष्ट्रपति संसद के अधिवेशनों को बुलाता है। अंतर्राष्ट्रीय संधियाँ, समझौते, युद्ध और आपातकाल की घोषणा राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है।
राष्ट्रपति वास्तव में प्रधानमंत्री के नेतृत्व में बनी मंत्रिपरिषद के माध्यम से इन शक्तियों का प्रयोग करता है। संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर में यह स्पष्ट किया गया है कि राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी, जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होगा। राष्ट्रपति अपने कृत्यों का प्रयोग करने में ऐसी सलाह के अनुसार कार्य करेगा। इसका आशय यह है कि सर्वोपरि होते हुए भी राष्ट्रपति से अपेक्षा है कि वह लोगों द्वारा सीधे न चुने जाने के कारण और संसद के प्रति जवाबदेह न होने के कारण अपने अधिकांश अधिकारों का अपने विवेक से प्रयोग नहीं करेगा और वह मंत्रिपरिषद की सलाह से ही करेगा। इस प्रकार सरकार का वास्तविक प्रधान प्रधानमंत्री होता है। महान्यायवादी, भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी जो सरकार को कानूनी सलाह देता है। सीएजी, नियंत्रक महालेखा परीक्षक जो देश की समस्त वित्तीय प्रणाली पर नज़र रखता है तथा कार्यपालिका के वित्तीय आदान प्रदान की उचित तथा अनुचित को तय करता है। अध्यादेश, जब संसद का सत्र न चल रहा हो और कोई कानून बनाना आवश्यक हो तो मंत्रिपरिषद की अनुशंसा पर राष्ट्रपति इसे जारी करता है। संसद के सत्र प्रारंभ होने के छह सप्ताह के अंदर अगर यह अधिनियम नहीं बनता है तो यह समाप्त हो जाता है। परंतु कुछ महत्वपूर्ण कार्य राष्ट्रपति अपने विवेक से तय करता है। उदाहरण के लिए, लोकसभा की बहुमत की अस्पष्टता की स्थिति में प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति स्वविवेक से नियुक्त कर सकता है। किसी विधेयक को जिसे संसद ने पारित कर दिया हो तो राष्ट्रपति उसे पुनर्विचार के लिए संसद को वापस कर सकता है। हालाँकि यदि संसद उसे फिर से पारित कर देती है तो राष्ट्रपति को उसे अपनी स्वीकृति देना आवश्यक है। इसी तरह प्रधानमंत्री व मंत्रिमंडल की सिफारिशों को भी राष्ट्रपति पुनः विचार के लिए लौटा सकता है। अगर मंत्रिमंडल उसे फिर से पारित कर देता है तो राष्ट्रपति को उसे अपनी स्वीकृति देना आवश्यक है।
इसी प्रकार से चर्चा करना, संसद के जो विभिन्न सत्र होते हैं, बजट सत्र, मानसून सत्र, शीतकालीन सत्र, इन सत्रों में जो सदस्य होते हैं संसद के, चाहे वो लोकसभा हो या राज्यसभा हो, इनके सदस्य जो होते हैं वो चर्चा में भाग लेते हैं। चर्चा के भी बहुत सारे व्यवस्थाएँ की गई हैं, जैसे प्रश्नकाल।
प्रश्नकाल में सदस्य जो है प्रश्न पूछता है। इसी प्रकार से ध्यानाकर्षण प्रस्ताव होता है, शून्यकाल होता है और ऐसे अन्य व्यवस्थाएँ दी गई हैं जिनके माध्यम से संसद सदस्य जो है संबंधित विभाग से या मंत्रिमंडल से प्रश्न पूछ सकती है और मंत्रिमंडल ये कोशिश करता है कि संसद सदस्य के प्रश्नों का उत्तर देकर उसे संतुष्ट किया जा सके या उसकी जो समस्याएँ हैं उसका निराकरण किया जा सके। इन सारे गतिविधियों को चलाने में जो संसद के जो सभापति होते हैं या स्पीकर होती है, इसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। हमने पहले ही कहा कि जो संसद का स्पीकर या सभापति होते हैं, वो एक प्रकार से एक हेड मास्टर की भूमिका में होते हैं। जैसे एक हेड मास्टर, एक प्रिंसिपल पूरे स्कूल को चलाता है, वैसे ही संसद को चलाने की ज़िम्मेदारी लोकसभा में अध्यक्ष की होती है और राज्यसभा में स्पीकर की होती है, सभापति की होती है, जो उपराष्ट्रपति होते हैं। इसके बाद संविधान में संशोधन। संविधान में कोई भी संशोधन होगा तो वो पहले तो कैबिनेट में आएगा, कैबिनेट में प्रस्ताव पास होगा, उसके बाद उसे संसद में रखा जाएगा। बिना संसद की स्वीकृति और राष्ट्रपति की स्वीकृति से पहले किसी भी संविधान को संशोधित नहीं माना जाएगा। संविधान में जितने भी अभी तक संशोधन हुए हैं, उन सबकी प्रक्रिया इसी प्रकार से होती है। सदन में रखा जाता है, सदन में सत्ता पक्ष, विपक्ष के सदस्य इस पर लंबी बहस करते हैं, चर्चा करते हैं। बहुत सारी सदस्यों की बहुत सारी समस्याएँ रहती है, प्रश्नों को लेकर उस उलझनों को दूर किया जाता है और एक लंबी बहस के बाद जो है उसे पास किया जाता है। अभी हाल फ़िलहाल जब नारी वंदन अधिनियम लाया गया तो उस पर भी संसद में अलग अलग पार्टी दलों के नेताओं द्वारा लगभग तीन दिन तक उस पर विस्तार से चर्चा किया गया और उस चर्चा के उपरांत उस विधेयक को पास किया गया और वो जो है आगे जो है राष्ट्रपति कार्यालय को भेज दिया जाता है। तो इस प्रकार से संविधान में संशोधन की जो ताकत है वो संसद के पास है। यहाँ ध्यान रखेंगे कि राज्य की जो विधानमंडल है, ये विधान परिषद है, विधानसभा है, वो भारतीय संविधान में संशोधन नहीं कर सकती। काम वो भी कर रही है, लेकिन इसके लिए जो है विषयों को बांट दिया गया है। तो इसके अंतर्गत केंद्र किन किन विषयों में कानून बनाएगा, राज्य किन किन विषयों में कानून बनाएगा, जिसे हम केंद्रीय सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची के रूप में पढ़ते हैं, तो उन्होंने अलग अलग विषयों को बांट दिया गया है। ये भी इसे भी आप सत्ता का, शक्ति का विकेंद्रीकरण कह सकते हैं कि सभी विषयों पर केंद्र कानून नहीं बनाएगा और सभी विषयों पर राज्य कानून नहीं बनाएगा। अपने अपने विषयों पर केंद्र और राज्य को कानून बनाने का अधिकार है। इसी तरीके से अगर स्थानीय स्तर पे देखें पंचायत, तो भाई एक ग्राम पंचायत में नालियों का निर्माण कैसे हो, हाट बाजार कैसे हो, तालाबों का ठेका किसको दिया जाए, मछली पालन कैसे हो, ये छोटी छोटी चीज़ें हैं। इन छोटे छोटे कार्यों का निर्धारण पंचायत स्वयं करती है। इन हर विषयों के लिए जो है हमें केंद्र या राज्य के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। इसी प्रकार से भारत की विदेश नीति क्या होगी, ये केंद्र की जिम्मेदारी है, ये किसी राज्य सरकार की नहीं है। भारत का विदेश नीति कैसा हो, अन्य राष्ट्रों के साथ उनके संपर्क कैसे हो, भारत की रक्षा प्रणाली कैसी हो, ये सब चीज़ें जो हैं केंद्र का होता है। उसी में जैसे पुलिस सेवा है तो राज्य जो है पुलिस के अंतर्गत आता है, उसमें केंद्र की कोई भूमिका नहीं होती। सेना केंद्र का है लेकिन पुलिस राज्य का है। तो इस प्रकार से दोनों का काम है सुरक्षा करना। सेना देश की सुरक्षा करती है और पुलिस राज्य के अंदर सुरक्षा करती है, लेकिन शक्ति अलग-अलग है। पुलिस राज्य के नियंत्रण में है और सेना जो है केंद्र के नियंत्रण में है। तो इस प्रकार से शक्ति का विभाजन यहाँ भी हमें देखने को मिलता है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं, तो इस प्रकार से जो भी संविधान संशोधन होते हैं वो केंद्र स्तर पे होते हैं, संसद के स्तर पे होते हैं। और संसद में कौन है? संसद में राज्यों के ही प्रतिनिधि होते हैं भाई, चाहे वो चाहे वो लोकसभा का सदस्य हो, चाहे वो राज्यसभा का सदस्य हो। तो ऐसी तो कोई बात ही नहीं है कि उसे वहाँ बोलने का अवसर नहीं दिया गया, उसकी बातों को सुना नहीं गया। ठीक है, आगे देखते हैं निर्वाचन संबंधी कार्य। तो ये जो संसद होता है वो निर्वाचन संबंधी कार्य भी करती है। जैसे देश के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति, इनके निर्वाचन में संसद सदस्यों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए एक निर्वाचक मंडल होता है, उस निर्वाचक मंडल में संसद के दोनों सदनों के सदस्य, निर्वाचित सदस्य और राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, ये सब मिलकर राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग लेते हैं। उसी प्रकार से उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में संसद के दोनों सदनों के सदस्य, लोकसभा और राज्यसभा के, ध्यान रखेंगे कि उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में विधानसभा के सदस्य भाग नहीं लेते, संसद के दोनों सदन, और राष्ट्रपति के निर्वाचन में संसद के दोनों सदन प्लस राज्य विधानसभा के सदस्य। तो इस प्रकार से जो संविधान संसद है वो इन संवैधानिक पदों पर बैठे राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग लेती है। उसके बाद है न्यायिक कार्य। कई बार बहुत सारी न्यायिक उलझनें होती है, कई बार न्यायपालिका के द्वारा बहुत सारे निर्णय दिए जाते हैं, जिसे जो शासन या शासन स्तर पर जो स्वाभाविक ना हो, ऐसे कानूनों को परिवर्तित करने की भी शक्ति जो है संसद के पास है। या एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि मैंने पहले ही कहा कि शक्ति का विकेंद्रीकरण, सभी अपनी अपनी जगह पे पावरफुल है, ठीक है। आप देखेंगे संसद कोई कानून बनाता है तो उस कानून को न्यायपालिका रोक सकती है या उसमें अपना निर्णय दे सकती है। उसी प्रकार से सर्वोच्च न्यायालय जो निर्णय देगी उस निर्णय पर संसद पे भी चर्चा हो सकती है और उस निर्णय को बदला जा सकता है या रोका जा सकता है। इसी परिप्रेक्ष्य हाल फिलहाल हम देखते हैं दिल्ली संशोधन बिल आया था। दिल्ली में जो प्रशासनिक संशोधन बिल लाया गया था वो इसी की कड़ी है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई वहाँ जनता के चुने हुए प्रतिनिधि है तो वहाँ मुख्यमंत्री जो है अधिक शक्तिशाली होनी चाहिए। सरकार का कहना था कि नहीं भाई, चूंकि वो यूनियन टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश है, तो वहाँ उपराज्यपाल जो बैठा है केंद्र का प्रतिनिधि वो महत्वपूर्ण है। तो इस प्रकार से अंत में एक अध्यादेश लाकर उस कानून को बदलने का काम किया गया। तो इस प्रकार के संसद में न्यायिक कार्य भी किए जाते हैं। अब देखते हैं संघीय कार्यपालिका। तो संघीय कार्यपालिका में हम देखते हैं प्रमुख रूप से राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री। तो अभी देश की राष्ट्रपति हैं, दूसरी महिला राष्ट्रपति हैं ये, प्रथम आदिवासी राष्ट्रपति कह सकते हैं आप, श्रीमती द्रौपदी द्रौपदी मुर्मू जी हैं। उसी प्रकार से उपराष्ट्रपति के रूप में धनखड़ साहब जी हैं और प्रधानमंत्री के रूप में सभी जानते हैं नरेंद्र मोदी जी हैं। तो इस प्रकार से इनका निर्वाचन कैसा होता है इसको हम देखते हैं। तो इसमें हम देखते हैं तीनों की उम्र है। तो राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के लिए न्यूनतम 35 वर्ष की उम्र है और प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री के लिए न्यूनतम 25 साल है। इसलिए 25 साल है क्योंकि लोकसभा के सदस्य बनने की न्यूनतम उम्र जो है 25 वर्ष है। तो जो भी व्यक्ति 25 वर्ष की आयु पूर्ण कर लेता है, जो लोकसभा का मेंबर बनने की योग्यता रखता है, वो जो है प्रधानमंत्री बन सकता है। इसके बाद इनका निर्वाचन, तो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का निर्वाचन अप्रत्यक्ष रूप से होता है। अप्रत्यक्ष मतलब जनता इनका निर्वाचन नहीं करती। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में जो संसद सदस्य हैं या विधानसभा के सदस्य हैं वो भाग लेते हैं, वो उसके मतदाता होते हैं, इसलिए इनका चुनाव एक प्रकार से अप्रत्यक्ष है।
इसी प्रकार के प्रधानमंत्री तो प्रधानमंत्री का निर्वाचन नहीं होता, ध्यान रखेंगे ना। हम जब चुनते हैं, अगर हम नरेंद्र मोदी की बात करें तो हमने उसे एक मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट, संसद सदस्य के रूप में चुना लोकसभा का, ना कि प्रधानमंत्री के रूप में। आगे उनके उन, वो बहुमत दल के नेता थे तो उनको प्रधानमंत्री के रूप में पेश किया गया और बहुमत मिलने के बाद राष्ट्रपति जो है प्रधानमंत्री मनोनीत करता है। इसी प्रकार से इनकी योग्यता तो सब में संसद सदस्य बनने की योग्यता होनी चाहिए। अगर कोई व्यक्ति जो संसद का सदस्य नहीं है और अगर वो प्रधानमंत्री बनता है तो उसे संसद सदस्य बनना ही पड़ेगा। तो इस प्रकार से यह योग्यता ज़रूरी है। इसके बाद शपथ महत्वपूर्ण है। हमारे यहाँ जितने भी संवैधानिक पद हैं देश में, सभी में शपथ लिया जाता है। किसकी शपथ ली जाती है? संविधान की शपथ ली जाती है, क्योंकि प्रत्येक संवैधानिक व्यक्ति जो संविधान को शपथ लेता है, वो बताना चाहता वो जो शपथ लेता है कि भाई मैं संविधान के अनुसार कार्य करूँगा, संविधान में लिखी गई बातों का पालन करूँगा, संविधान के बाहर कोई कार्य नहीं करूँगा। अगर कोई संवैधानिक व्यक्ति संविधान के बाहर कार्य करता है तो वो गैर कानूनी कहलाएगा। तो इस प्रकार से राष्ट्रपति को शपथ दिलवाता है सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। कौन? सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। उसके बाद उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री को शपथ दिलाते हैं देश के राष्ट्रपति। इन सबका कार्यकाल पाँच वर्ष का है। ध्यान रखेंगे कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति है और राज्यसभा का कार्यकाल है, लेकिन उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता। उपराष्ट्रपति पूरे देश के लिए होता है और वो जो है उसका कार्यकाल पाँच साल का है। तो राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, इन सभी का कार्यकाल जो है पाँच पाँच वर्ष का होता है। इसको पद से हटाने की भी अपनी एक प्रक्रिया है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति को ऐसा लगे कि वो अपने संवैधानिक दायित्वों का निर्वहन नहीं कर रहा है तो महाभियोग के माध्यम से सदन में बहुमत के आधार पर इन्हें पद से हटाया जा सकता है। पर यहाँ पर स्पष्ट करना चाहूँगा कि भारत में आज तक किसी भी राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति को महाभियोग के माध्यम से पद से हटाने की आवश्यकता नहीं पड़ी या दलगत राजनीति से ऊपर उठकर इन पदों को जिसने भी धारण किया है, उन्होंने सदैव एक अच्छी परंपरा का निर्वहन करते हुए अपने कार्यकाल को पूरा किया है या कभी आकस्मिक मृत्यु के चलते उन्हें पद से मुक्त होना पड़ा है। नहीं तो भारत में लगभग सभी राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपतियों ने अपने कार्यकाल को पूरा किया है। इसी प्रकार से प्रधानमंत्री तो प्रधानमंत्री का स्पष्ट है भाई कि वो जब तक उसके पास बहुमत होगा, लोकसभा में बहुमत होगा, याद रखिएगा ना, संसद में नहीं, संसद के लोकसभा में बहुमत होगा, तब तक वो पद पर बने रहेगा। या प्रधानमंत्री राष्ट्रपति को ऐसा लगा, लगे कि भाई सरकार में संवैधानिक विफलता आ गई है या सरकार ठीक ढंग से काम नहीं कर रही है या वो उसके पास बहुमत नहीं है तो उसे वो पद से हटा सकती है। यहाँ पर भी महत्वपूर्ण यह होगा कि भारत में आज तक किसी भी प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति के द्वारा पद से नहीं हटाया गया। अगर उसके पास बहुमत नहीं है तो वह स्वमेव जाके अपने पद से त्याग पत्र दे देता है और राष्ट्रपति उसे स्वीकार कर लेता है। अगर हम जो छोटे कार्यकाल या जो पाँच साल के कार्यकाल पूरे नहीं कर पाए, वैसे अगर प्रधानमंत्रियों की गिनती देखें तो उसमें जैसे आपके द्वितीय प्रधानमंत्री जो बने हमारे लाल बहादुर शास्त्री जी तो लाल बहादुर शास्त्री जी तो खैर अकस्मात मृत्यु के चलते उनको पद से छोड़ना पड़ा। इसी प्रकार से अगर हम इंदिरा गांधी की बात करें तो इंदिरा गांधी का जो कार्यकाल था 1975 के आसपास जब देश में आपातकाल लगा, जब उन्होंने न्यायालय ने उनके निर्वाचन को रद्द कर दिया तो उनको इस्तीफा देना पड़ा। उसके बाद जब पहले बार देश में एक गैर कांग्रेसी सरकार बनी जिसका नेतृत्व मोरारजी देसाई ने किया, तो उन्होंने भी तीन साल में इस्तीफा दे दिया। तीन साल बाद उनके पास बहुमत नहीं थी। उनके जाने के बाद जब चौधरी चरण सिंह प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने भी अपना लंबा कार्यकाल नहीं कर पाए और उन्होंने भी समय से पहले त्याग पत्र दे दिया। इसी प्रकार से राजीव गांधी के बाद के देखते हैं तो चंद्रशेखर या वीपीसी इन्होंने भी अपना कार्यकाल पूरा नहीं किया। उसके बाद देखते हैं नरसिम्हा राव के बाद तो अटल बिहारी वाजपेयी और एच डी देवगौड़ा या इंद्र कुमार गुजराल, तो इन्होंने भी अपना कार्यकाल पूरा नहीं किया। तो, तो इस प्रकार के अगर आज़ादी के बाद से अभी तक देखें तो कुछ प्रधानमंत्री ऐसे हैं जिन्होंने अपना पूरा कार्यकाल किया और कुछ प्रधानमंत्री ऐसे हैं जिन्होंने अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर, कर, कर पाया। लेकिन बावजूद इसके हम देख सकते हैं कि भारत के लोकतंत्र लगातार मजबूत हुआ। अगर हम इसी को तुलनात्मक दृष्टिकोण से देखते हैं पाकिस्तान के साथ जो एक साथ बना, एक साथ आगे बढ़ा, वहाँ अभी तक कोई भी प्रधानमंत्री पाँच साल का कार्यकाल पूरा नहीं कर पाया है। प्रायः प्रधानमंत्री कार्य करते रहता है, सेना में टकराव होती है और वहाँ सैनिक शासन लगा दिया जाता है। यहाँ बताना स्पष्ट है कि भारत में आज तक सैनिक शासन की आवश्यकता नहीं पड़ी है। ये भारतीय लोकतंत्र की खूबसूरती है कि भारत में कभी भी सैनिक शासन की जरूरत नहीं पड़ी है। ज़्यादा से ज़्यादा क्या हुआ, ज़्यादा से ज़्यादा ये हुआ कि सरकारें चली गई, मध्यवर्ती चुनाव हुए और जो सरकारें अच्छा काम ना करे, उनको हटा दो, दूसरी सरकारों, दूसरे दलों को सरकार बनाने का मौका दो। ये ये लोकतंत्र में ऐसा ही होता है। सैनिक शासन कोई अच्छी व्यवस्था नहीं मानी जाती है। तो ये भारत में जो भारत की जो संविधान की ताकत है, या जो भारतीय संविधान या लोकतांत्रिक व्यवस्था की जो खूबसूरती है कि भारत में अभी तक किसी भी प्रकार के सैनिक शासन की आवश्यकता नहीं पड़ी। बीच के अगर हम दो साल आपातकाल को छोड़ दें तो भारत का लोकतंत्र, भारत का संसदीय इतिहास, भारत की गणतंत्रीय व्यवस्था जो है हमेशा अच्छे तरीके से कार्य करती रही है। भारत का राष्ट्रपति, आज हम देखते हैं राष्ट्रपति की शक्तियाँ या राष्ट्रपति के कार्य। तो भारत का राष्ट्रपति वर्तमान समय में देखें तो द्रौपदी मुर्मू देश की राष्ट्रपति है। राष्ट्रपति भारत देश का एक संवैधानिक प्रमुख होता है। संविधान के अनुच्छेद तिहत्तर में कहा गया है, भारत का जो संवैधानिक प्रमुख होगा वो राष्ट्रपति होगा। लेकिन चौहत्तर में कहा गया है कि राष्ट्रपति के कार्यों के संपादन हेतु एक मंत्रिमंडल होगा और उस मंत्रिमंडल का जो प्रमुख होगा वो प्रधानमंत्री होगा। तो कहने का तात्पर्य यह है कि देश का संपूर्ण संचालन राष्ट्रपति के नाम पे ज़रूर होता है, पर करता कौन है? राष्ट्रपति के सहयोग के लिए जो निर्माण बनाया गया है कैबिनेट या मंत्रिमंडल, वह ये काम को संपन्न करता है। इस।
महोदय अंतर सेना सम्मान का निरीक्षण के लिए अतिरिक्त।
और अब अंतर सेना गारद का निरीक्षण माननीय राष्ट्रपति जी द्वारा।
अंतर सेना गारद का निरीक्षण संपन्न। राष्ट्रपति तीनों सेनाओं के सर्वोच्च कमांडर होते हैं। माननीय राष्ट्रपति द्वारा ये निरीक्षण हुआ। और अब अभिवादन स्वीकार करते हुए यहाँ उपस्थित गण्यमान्य व्यक्ति।
As the Supreme Commander of the Armed Forces, the President of India, Srimati Draupadi Murmu, inspects her first Guard of Honor. And now alights at the saluting base here at the forecourt of Rashtrapati Bhavan to be greeted, to be wished and to intermingle with the dignitaries present here. Taking her leave, the President, after being wished by all here, boards a vehicle.
अंतर सेना समान गार्ड विश्राम।
भारत को बदलते हुए देख रही है दुनिया। यहाँ से भारत की गौरव गाथा में एक और अध्याय जुड़ता है।
Another smooth transition of power and position. And as the mantle of the constitutional head as president of the country is donned by Srimati Draupadi Murmu, a new responsibility comes her way. With her previous background, with her wisdom, with her knowledge and experience, she is sure to take this democracy forward with the right values.
Bharat की गौरव गाथा और उपलब्धियों में सबको साथ लेकर चलने की जब बात आती है तो, तो ऐसी घटनाएँ और ऐसे महत्वपूर्ण मोड़ इतिहास में दर्ज हो जाते हैं। आज ऐसा ही अवसर है जिसका समाज के हर तबके पर, हर वर्ग पर गहरा असर पड़ेगा।
In today's world, when the rate of change is so fast, when memories are forgotten even before they are made, certain pictures of this ceremony will always be etched with us. Because these are special memories. These are memories capturing tradition, transition, These are memories that help the present understand that there was a past that anchors them and there is a future which they will have to create, which then anchors future generations. It is this passing of the baton, it is this passing of responsibility that makes democracy seamless. Because people come and go, but the country forever is on the move, is always there, is constant. And as is the largest reservoir of human resource in the world today, with the youngest population, India has a huge role to play.
पूर्व राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद की पत्नी श्रीमती सविता कोविंद राष्ट्रपति भवन से प्रस्थान कर रही हैं। पूर्व राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद का अब नया निवास बारह जनपथ होगा।
I'm sure it's a sentimental and a nostalgic moment for the family of the former president. Five eventful years.